तो गाइस मैं एक नया video के साथ आया हूँ। इस video में आपको बताऊंगा इनकम टैक्स की जो डाटा है, जो आप लोगों का पैन कार्ड बनता है, पैन कार्ड का डाटा आप लोग कैसे निकल सकते हैं, तो इसके बारे में आज बात करेंगे। ठीक है, ये जो पैन कार्ड है, पैन कार्ड के डाटा आप लोग कहाँ से ले सकते हैं और पैन कार्ड सही में ओरिजिनल है या फिर डुप्लीकेट है, इसके बारे में आप लोग इस वीडियो में आप लोग जानेंगे। तो इस वीडियो को पूरा वॉच करें, इसके बारे में आप बात करेंगे अभी। तो पहले आप लोगों को देखिए, इनकम टैक्स जो वेबसाइट है, इनकम टैक्स वेबसाइट पर आप लोगों को आना है। वहाँ आने के बाद मैं आपको पहले दिखा दूँ कैसे आप लोग ऑनलाइन इसके बारे में वेरिफिकेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो गाइस पहले जो स्टेप है, आप लोगों को स्टेप को फिलअप करना होगा। इनकम टैक्स e-Filing जो वेबसाइट है, e-Filing वेबसाइट के पहले आपको आ जाना है। उसके बाद आपको वेरीफाई और पैन कार्ड और यहाँ पे क्विक लिंक एक है होगा, उसके बाद जाने के बाद आप लोगों को इसका पूरा डाटा मिलेगा। मैं आपको पूरा लाइव इस वीडियो में पूरा दिखाऊंगा कैसे आप लोग इसका डाटा निकल सकते हैं। ठीक है, और जाने से पहले अगर किसी ने भी इस चैनल को मेरा सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज सब्सक्राइब कर दे। इस तरह का इन्फॉर्मेटिव video आपको लोगों को मिलता रहेगा। तो गाइस मैं इस वीडियो को बिना समय गवाए आप लोगों के साथ शुरू करने वाला हूं। अगर वीडियो को अच्छा लगे तो एक बार लाइक करके देखे जाइएगा। ठीक है, तो चलो गाइस शुरू करते हैं इस वीडियो को। गाइस पहले आप लोगों को आ जाना है e-Filing वेबसाइट पे। e-Filing वेबसाइट पे गाइस पहले जो e-Filing वेबसाइट था वो पहले e-Filing वेबसाइट ऐसा दिखा हुआ करते था। फिलहाल क्या है, अभी ये थोड़ा अपडेट हो गया है। अपडेट होने के बाद अभी 2.0 पे अपडेट हुआ है। तो इस वीडियो को पूरा देखें, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे पहले जो ऑप्शन था अभी फिलहाल थोड़ा अपडेट कर दी गई है। तो पहले आप लोगों को e-Filing जो है, e-Filing वेबसाइट पे आ जाना है। ठीक है, e-Filing वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे जो पहले वाला पेज होगा incometax.gov.in, इस पोर्टल पे आप लोगों को आना है। आने के बाद क्लिक कर दीजिएगा पहले वाला जो ये है, देखिए 2.0 पे अपडेट हो गया है। नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए verify your PAN card number. ठीक है, आप लोगों का जो पैन कार्ड है वो पैन कार्ड सही में बना हुआ है कि नहीं हुआ है, आप लोगों का पूरा डाटाबेस से जो इनकम टैक्स का जो डाटा है उस डाटाबेस से आप लोग निकल सकते हैं। तो इसके बारे में अभी पूरा मेरा जो पैन कार्ड है उसके डाटा मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। ठीक है, पहले जो है यहाँ पे लिखा हुआ है वेरीफाई your pan, जो मेरा पैन कार्ड है वो पैन कार्ड बना हुआ है, मैं यहाँ पे एक्टिव है या फिर डीएक्टिवेट है उस पैन के बारे में अभी बता। तो पहले मेरा जो पैन कार्ड नंबर है यहाँ पे पैन कार्ड नंबर डालने के लिए बोल रहा है, तो पैन कार्ड नंबर डाल देता हूँ। यहाँ पे मेरा जो Full Name है यहाँ पे Full Name, और यहाँ पे जो मेरा Date of Birth है Date of Birth, यहाँ पे मेरा Mobile नंबर। ठीक है, पहला जो मेरा पैन कार्ड नंबर डालने के लिए बोल रहा है, यहाँ पे मेरा पैन कार्ड नंबर डाल देता हूँ। यहाँ पे मेरा Full Name डालना है। ठीक है, और यहाँ पे मेरा जो Date of Birth है यहाँ से कैलेंडर से आपको सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, और यहाँ पे मेरा जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है वो कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे एंटर कर देना है। ठीक है, जो Mobile नंबर है मेरा। ठीक है, यहाँ पे Mobile नंबर देने के बाद आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, जो कंटिन्यू वाला बटन है वो बटन पे क्लिक कर देना है। ठीक है, यहाँ पे देखिए लोडिंग ले रहा है, थोड़ा थोड़ा टाइम लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद क्या है, मेरा जो डाटा है वो डाटा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से अगर एक्टिवेट होगा तो मेरा जो डाटा है वो निकल के आएगा। अगर मेरा एक्टिवेट नहीं होगा तो इसी तरह से एक नोटिफिकेशन शो होगा। ठीक है, देखिए ये जो एरर जो रिकॉर्ड फाउंड हुआ है, नो रिकॉर्ड फाउंड, ये वाला डाटा मेरा फेस होगा। तो आप लोग देख पाएंगे अभी मेरा जो डाटा है वो मेरा इनकम टैक्स पे शो होगा। मेरा जो पैन कार्ड नंबर है वो पैन कार्ड नंबर एक्टिवेट है या फिर नहीं एक्टिवेट है, ठीक है। आप लोग इसी दिशा से पूरा वीडियो को वॉच करें और देखिए आप लोगों का पैन कार्ड एक्टिवेट है या फिर नहीं है, ठीक है। थोड़ा समय लग रहा है। और एक बात मैं आपको बता दूं, ये जो वीडियो है वीडियो इंफॉर्मेटिव वीडियो है और दूसरे के साथ शेयर करें क्योंकि उन लोगों को पता चलना चाहिए कैसे जो पैन कार्ड वेरीफाई हो सकता है उसके बारे में आप लोग उन लोगों को भी पता चले। देखिए यहाँ पे मैंने जब पैन कार्ड वेरीफाई पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद मेरा जो रजिस्टर Mobile नंबर है, रजिस्टर Mobile नंबर पे मेरा एक OTP send हुआ है। तो मेरा OTP already receive हो चुका है। मैं यहाँ पे OTP जो है OTP number मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। वन टाइम पासवर्ड होता है तो OTP number जो है यहाँ पे आप लोगों को डाल देना है, ठीक है। यहाँ पे डालने के बाद आप लोगों का जो डाटा है वो डाटा यहाँ पे निकल के आएगा, अगर एक्टिवेट है नहीं है, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे OTP डाल दिया हूँ, अभी जो वैलिडेट है वैलिडेट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। ठीक है, देखिए यहाँ पे जो मेरा पैन कार्ड नंबर है वो मेरा ऑलरेडी एक्टिवेट है, ठीक है। यहाँ पे शो हो रहा है जो मेरा पैन कार्ड है वो एक्टिवेट है। अगर किसी को भी ऐसा एक नोटिफिकेशन शो होता है, मतलब पैन कार्ड अगर एक्टिवेट नहीं है तो ऐसा एक नोटिफिकेशन शो होगा, ठीक है। इन this case में आप लोगों को क्या है, आप लोगों को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का जो ये है पैन सेंटर वहाँ पे विजिट करना है। विजिट करने के बाद आप लोगों का जो पैन कार्ड नंबर है वो पैन कार्ड नंबर देने के बाद वो लोग वेरीफाई करके देंगे आप लोगों का पैन कार्ड एक्टिवेट है या फिर नहीं एक्टिवेट है, उसके बारे में पूरा डिटेल NSDL या फिर अभी जो दूसरा जो ब्रांच है, नया एक ब्रांच है, वो UTI भी पैन कार्ड सेंटर प्रोवाइड करते हैं, तो UTI वालों से भी कांटेक्ट कर सकते हैं, UTI वाले से भी इसका डाटाबेस का पूरा डिटेल निकल सकते हैं। अदरवाइज आप लोग इनकम टैक्स जो डिपार्टमेंट है उससे अगर डाटा निकल पाए तो अच्छा है। तो वहाँ से आप देखिए अगर पैन कार्ड आप लोगों का एक्टिवेट नहीं है तो आप लोग इससे पैन कार्ड का डाटा निकल सकते हैं। अगर गाइस इस वीडियो को देखने के बाद अगर कोई भी क्वेश्चन रहा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा। I hope so मेरा हिसाब से जितना भी हो सके मैं कमेंट का रिप्लाई कर पाऊँ। Thank you so much, आप लोगों ने इस वीडियो को देखा। शुभ रात्रि।